आज के इस आधुनिक विश्व में लड़की बहुत आगे निकल चुकी हैं। यानी लड़की पहले तो अपने सुंदरता के लिए जाने जाते थे, पर आज के दौर में लड़की अपने पढ़ाई, जॉब और सभी कामों में आगे निकल चुकी हैं। इसलिए Ladki ko impress करना लड़कों के लिए बहुत कठिन कार्य हो गया है। आजकल के लड़के हमेशा सोचते रहते हैं कि लड़की को कैसे impress करें या लड़की को कैसे पटाएं। इसलिए आज के वीडियो में लड़के कैसे लड़कियों को impress कर सकते हैं या पटा सकते हैं, इसी टॉपिक के बारे में खुलकर कई ट्रिक्स के बारे में बात करेंगे, जिससे आपको भरपूर ज्ञान मिल सके और आप अपने मनपसंद की लड़की को impress कर सकें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक। वीडियो में अंत तक बने रहिए, वरना लेने के देने पड़ सकते हैं और आपका प्यार सफल भी नहीं हो पाएगा। ट्रिक्स के बारे में बात करने से पहले आप सभी को यह बता देना चाहता हूं कि लड़की तभी impress होगी जब आपके अंदर कुछ क्वालिटी होगी। मतलब यह है कि Ladki ko impress करने से पहले खुद के ऊपर कुछ काम करना पड़ेगा, ताकि लड़की को यह लगे कि यह लड़का बिल्कुल मेरे लिए परफेक्ट है। लड़का अपने ऊपर तीन तरह का काम कर सकता है, जिससे वह बहुत आकर्षित भी लगेगा और लड़की उसे पसंद भी करेंगे। पहले तो अपने फैशन के ऊपर ध्यान दो, मतलब आप अच्छी अच्छी कपड़े पहन सकते हैं। उसके बाद कोई अच्छा सा अतर यानी परफ्यूम का व्यवहार भी कर सकते हैं। और एक जरूरी बात, लड़के लड़की को तभी impress कर सकते हैं जब खुद कॉन्फिडेंट रहें और अपने आप पर भरोसा रखें। तो अब शुरू करते हैं आज का टॉपिक, मतलब लड़की को कैसे impress करें या कैसे पटाएं। लड़के जिन लड़कियों से मिलते हैं यानी जिन लड़कियों को पसंद कर बैठते हैं, वो लड़कियां दो तरह की होती हैं। एक आसपास की पहचान वाली लड़की और दूसरी जो लड़के की कोई पहचान में ना हो, यानी बिल्कुल अनजान लड़की। इस वीडियो में हम दोनों तरह की लड़कियों को कैसे impress कर सकते हैं बताएंगे। सबसे पहले हम लड़के की पहचान वाली लड़की को कैसे impress कर सकते हैं उसके बारे में बात करेंगे। लड़के को सबसे पहले यह बता देना चाहता हूं कि अगर लड़की पहचान वाली क्यों ना हो, पर लड़की को कभी भी सीधे सीधे I love you नहीं बोलना चाहिए, क्योंकि ज्यादातर लड़की इस वाक्य को सुनते ही घबरा जाती हैं और आपको सीधे सीधे मना भी कर देती हैं। लड़का अगर अपना पहचान की कोई लड़की को पसंद करता है तो सबसे पहले उसके साथ बात करते हुए यह बोल सकता है कि मैं आपसे दोस्ती करना चाहता हूँ। लेकिन आप सोचते होंगे कि यह तो बहुत पुरानी फिल्मी बात है, पर आप इस वाक्य को बोलने से पहले और कुछ बात का सहारा ले सकते हैं, जिससे ये लाइन और भी शक्तिशाली हो जाए। आपको यह याद रखना है कि कोई भी अनजान लड़की को आप यह वाक्य ना बोलें, वरना आपकी पिटाई भी हो सकती है और आपका प्यार सफल भी नहीं हो पाएगा। आप जब भी आपकी पहचान वाली लड़की, आपकी दोस्त की दोस्त या आपकी श्रेणी की हो, उससे यह बोलें कि मैं आपसे दोस्ती करना चाहता हूँ, तब उसके पहले और भी एक लाइन बोल देना है कि I like your nature, तो लड़की आपसे जरूर मुस्कुराकर बात करेगी। और अगर लड़की आपको पसंद करती होगी तो वो आपसे जरूर पूछेगी कि आप मेरे नेचर के बारे में कैसे जानते हैं, तो आप बोल देना कि मैंने आपको बात करते हुए बहुत बार देखा है, जो मुझे बहुत अच्छा लगा। आजकल की ऐसी बहुत कम लड़की हैं जिसका स्वभाव इतना अच्छा होता है, इसलिए मैं आपसे दोस्ती करना चाहता हूँ। इसके बाद आपका काम हो गया, आप लड़की का फोन नंबर मांग सकते हैं। अब बात करते हैं दूसरे पॉइंट के बारे में, मतलब अगर लड़की अनजान है तो आप उसे कैसे पटाएंगे। अगर आप लड़की को बहुत दिनों से नोटिस कर रहे हैं या फिर वो लड़की भी आपको कभी-कभी तिरछी नजर से देख रही है, तो इस प्रकार की लड़की के साथ आप सीधे-सीधे कुछ बात कर सकते हैं और उसको यह बोल सकते हैं कि आपका नेचर मुझे बहुत अच्छा लगता है, जिसके कारण मैं आपसे दोस्ती करना चाहता हूँ। अगर लड़की थोड़ा-थोड़ा भी आपको पसंद करती होगी तो आपसे ज़रूर बात करेगी और आप उस लड़की का नंबर लेकर बात को आगे बढ़ा सकते हैं। इसमें ज़्यादा परेशानी नहीं आएगी। पर अगर आप पहली बार किसी लड़की को देखकर उसके प्यार में पड़ जाते हैं तो उस लड़की को पटाने के लिए कुछ ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। सबसे पहले आपको कुछ ऐसा करना पड़ेगा जिससे आप लड़की के नज़र में आ जाएं। तो आप इसके बाद लड़की के आंख से आंख मिलाएं। उसके बाद आप उस लड़की को देखकर एक अच्छी सी स्माइल देना। अगर वो लड़की आपको भी स्माइल दे देती है तो समझ लेना भाई आपका काम हो गया। आप लड़की से बोल सकते हैं कि मेरे साथ कुछ देर बात कर सकती हो क्या। अगर लड़की ने बात करना चाहा तो आप उससे पूछ सकते हैं कि आपका घर कहाँ है या आप बहुत स्वीट हैं। अगर लड़की ने अच्छे से बात किया तो आप उनसे बोल सकते हैं कि क्या मैं आपसे दोस्ती कर सकता हूँ। लड़की ज़रूर मान जाएगी। और आप उनसे एक बोल सकते हैं कि फिर कब मुलाकात होगी ठीक नहीं है, इसलिए अपना नंबर दे दो। लड़की मुड़ देख कर नंबर मांगना वरना पिटाई भी हो सकती है। अगर लड़की हंसी खुशी बात कर रही है तो उसका आप में इंटरेस्ट है, तभी आप उनसे फोन नंबर मांगे। और कुछ प्रकार की ऐसी भी लड़की होती है जो आपसे बिल्कुल खुल के बात करती हैं। लड़की यह जानते हुए कि आप उसे चाहते हैं, फिर भी वो आपसे नॉर्मल बात करती है। ऐसे लड़कियों से आप कुछ दिनों तक चाट करने के बाद फ्लर्ट भी कर सकते हैं, जिससे लड़की आपसे मजे लेकर बात करेगी। आप लड़की से यह बोल सकते हैं कि सुबह अगर तुमसे बात हो जाए तो मेरा दिन बहुत अच्छा जाता है, या फिर कुछ दिन बाद ये।
बोल सकते हैं कि you are meter for ever. अगर लड़की कुछ पॉजिटिव सिग्नल देती है तो अच्छी बात है। इस टाइप की लड़की दबंग और कमीने लड़कों को ज्यादा पसंद करती हैं। तो आप इन लड़कियों को पटाते समय बिल्कुल भी जल्दबाजी ना करें, ताकि आपको आगे चलकर कोई परेशानी हो। लड़की के मूड देखकर हर एक काम को करें। अगर आप इन्हीं सभी बातों को ध्यान में रखेंगे तो आप जरूर किसी भी प्रकार की Ladki ko impress कर सकेंगे। हमारे YouTube channel में और भी बहुत सारी प्यार से जुड़ी वीडियो मिल जाएगा। आप चैनल में जाकर प्लेलिस्ट जरूर देखें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आगे आने वाली हर एक वीडियो देख सकें। अगर आपके मन में कोई प्रश्न है तो नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। हम।